Hello friends, welcome to wifistudy. दोस्तों स्वागत करता हूं आप सभी का wifistudy part 1 academy पर। Good evening my dear friends, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करता हूं कि बहुत अच्छे होंगे, शानदार होंगे और आपकी तैयारी जो है ये भी दोस्तों बहुत अच्छी चल रही होगी। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं हमारे यहाँ पर जो प्रमुख वाद्य यंत्र जो थे वो मैंने लगभग आपको कंप्लीट करवा दी, जो आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण हो सकते हैं। और आज हम बात करने वाले हैं हमारे यहाँ पर राजस्थान में जो प्रमुख मेले लगते हैं उनके बारे में। कई बार आपसे मेलों से संबंधित प्रश्न जो है दोस्तों पूछ लिया जाता है, तो उनके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। आप दोस्तों एक बार प्लीज़ इस सेशन को शेयर ज़रूर कर दीजिएगा ताकि सभी बच्चे जो तैयारी कर रहे हैं ये दोस्तों आपके इस क्लास का जो घर बैठे आपको क्लास अवेलेबल हो रही है इसका फ़ायदा उठा सकें। और मैं ऐसी आशा करता हूँ कि आप लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे और बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों एक और ज़रूरी सूचना, जैसा आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर स्क्रीन पर कि मेरा Unacademy जो लर्निंग ऐप है वहाँ पर आज शाम को 8 बजे, जो है ये राजस्थान हिस्ट्री का एक टॉपिक है, हिस्ट्री ऑफ जालोर। मैं यहाँ पर राजस्थान हिस्ट्री अभी स्टार्ट कर रहा हूँ और फिर इंडिया हिस्ट्री भी एक दो दिन में आपके लिए स्टार्ट कर दी जाएगी। बिल्कुल फ्री सेशन ये रहेगा। तो अगर आप ये सेशन ज्वाइन करना चाहते हो तो प्लीज़ आप एक बार Unacademy का लर्निंग ऐप डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ पर प्रवीण कुमार के नाम से आप लोग सर्च कीजिएगा मुझे, PRAVEEN Praveen Kumar, और मुझे फॉलो वहाँ पर कर लीजिएगा। और वहाँ पर फॉलो करते ही दोस्तों आपको एक क्लास जो है ये अवेलेबल हो जाएगी। 8 बजे शाम को लाइव चलेगी, बिल्कुल फ्री चलेगी। तो जिन बच्चों ने राजस्थान हिस्ट्री एक बार नहीं किया उनके लिए सुनहरा अवसर है। यहाँ पर आप लोग आसानी से मेरे से जो है ये हिस्ट्री पढ़ सकते हो। तथा Unacademy लर्निंग ऐप पर किसी भी प्रकार का कोई सब्सक्रिप्शन आपको चाहिए, चाहे वो SSC के लिए हो, बैंक के लिए, या फिर किसी भी स्टेट PSC के लिए हो, या फिर किसी भी एग्जाम के लिए मैं कहता हूँ, तो आप मेरा रेफरल कोड जो है PRAVWN Praveen 11 मेरा रेफरल कोड है, बिना किसी स्पेस के आप लोग ये अप्लाई कर सकते हो, जिससे आपको 10% का डिस्काउंट जो है दोस्तों मिल जाएगा। तो ये था फ्री सेशन के बारे में जानकारी जो Unacademy लर्निंग ऐप पर है। डाउनलोड नहीं किया अगर आपने तो बिल्कुल आप डाउनलोड अवश्य कीजिएगा और इस फ्री सेशन का फायदा उठाइएगा। प्रवीण कुमार मेरा नाम आपको पता ही होगा। तो मैं आपके सामने आज शाम को 8 बजे उपस्थित होऊंगा, बिल्कुल फ्री क्लास लेकर के। हिस्ट्री राजस्थान की जो है मैं एक बार फिर से आपको पूरी कंप्लीट कर अच्छे तरीके से आप लोगों को करवाऊंगा। तो दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं राजस्थान के प्रमुख मेलों के बारे में। rajasthan ke pramukh mele, और ये भी काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक आप लोगों के लिए है मेरे प्यारे दोस्तों, क्योंकि मेलों से आपसे प्रश्न जो है दोस्तों पूछा जाता है। इनके बारे में हम चर्चा आज यहाँ पर करने वाले हैं। कौन कौन से प्रमुख मेले आते हैं उनके बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो मेरे प्यारे दोस्तों बात अगर की जाएगी आपकी यहाँ पर प्रमुख मेलों में, सबसे पहला प्रमुख मेला जो मैं आपका यहाँ पर ले रहा हूँ, और ये ले रहा हूँ दोस्तों आपके महावीर जी का मेला। कौन सा है? महावीर जी का एक मिनट में इसको थोड़ा सा ठीक कर देता हूँ। बिल्कुल महावीर जी के मेले के बारे में हम चर्चा यहाँ पर कर रहे हैं। और एक तरफ तो आपका मेले का नाम आएगा, दूसरी तरफ दोस्तों यहाँ पर मैं लिख देता हूँ मेला कौन सा है, और दूसरी तरफ हम समय लिख सकते हैं यहाँ पर आपके समय, और जो आगे आएगा वो स्थान आ जाएगा आपका, ठीक है, यहाँ पर स्थान। तो महावीर जी का मेला, और ये महावीर जी का मेला लगता है ये मेरे प्यारे दोस्तों आपके कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। कब लगता है? कार्तिक पूर्णिमा की अगर बात की जाएगी तो कार्तिक पूर्णिमा को कहाँ पर लगता है इसकी बात अगर हम करेंगे तो मेरे प्यारे दोस्तों ये आपका करौली में लगता है। कहाँ पर लगता है? करौली में। अब आज चर्चा कर रहे हैं राजस्थान के प्रमुख मेलों के बारे में। महावीर जी का मेला कार्तिक पूर्णिमा को मैंने आपको बताया कहाँ पर लगता है, ये मेरे प्यारे दोस्तों करौली में लगता है। दूसरे प्रमुख मेले की बात करते हैं और दूसरा प्रमुख मेला आता है मेरे प्यारे दोस्तों आपके केला देवी का मेला। काफी प्रसिद्ध ये मेला आता है, लांगुरिया गीत और लांगुरिया नृत्य को लेकर के भी दोस्तों ये काफी इंपॉर्टेंट आपका केला देवी का मेला लगता है। और ये केला देवी का मेला जो है दोस्तों आपके चैत्र माह की बात अगर की जाएगी तो चैत्र माह में मेरे प्यारे दोस्तों आपके जो सप्तमी और अष्टमी जो आती है तो सप्तमी और अष्टमी को ये मेला जो है दोस्तों लगता है। कब समय की बात अगर हम करेंगे चैत्र शुक्ल सप्तमी और अष्टमी, ये भी कहाँ पर लगता है? ये भी दोस्तों आपका करौली में ही लगता है। करौली की यादव राजवंश की कुलदेवी आती हैं। केला देवी की बात अगर की जाएगी तो दो मेले मैंने आपको अब तक बताया। महावीर जी का मेला आपके कार्तिक पूर्णिमा को करौली में, दूसरा केला देवी का मेला चैत्र शुक्ल सप्तमी अष्टमी की बात अगर की जाएगी करौली में लगता है। एक बार मैं फिर से आपसे रिक्वेस्ट करूंगा आप लोग सेशन को शेयर कर दीजिएगा और आज शाम को 8 बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर फ्री क्लास मेरी रहेगी, मुझे आप लोग वहां पर फॉलो अवश्य कर लीजिएगा। प्रवीण कुमार नाम से आप सर्च करेंगे तो बिल्कुल मैं आपको वहां पर अवेलेबल हो जाऊंगा और वहां पर मेरे को फॉलो अवश्य कर लीजिएगा ताकि आज शाम की और आगे आने वाले फ्री क्लासेस का फायदा आप लोगों को मिल सके अनअकैडमी लर्निंग ऐप पर। आगे बढ़ते हैं, नंबर 3 पर बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों आपके यहाँ पर गणगौर की बात आती है। गणगौर का मेला, और गणगौर का मेला गणगौर कहाँ की प्रसिद्ध आती है आपको पता ही होगा, जयपुर की बात आती है। और चैत्र शुक्ल तृतीया की बात अगर हम करते हैं तो चैत्र शुक्ल तृतीया को मेरे प्यारे दोस्तों आपका मेला लगता है और ये कहाँ लगता है? जयपुर में। कहाँ पर लगता है? जयपुर में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं और इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण मेलों की बात अगर की जाएगी तो दोस्तों आपके करणी माता का मेला, कौन सी माता? करणी माता की बात अगर की जाएगी तो करणी माता का मेला आपको पता ही होगा, नवरात्रों में लगता है। चैत्र और आश्विन माह में जो नवरात्रे आपके आते हैं उन नवरात्रों में ये दोस्तों मेला जो है ये दोस्तों लगता है। और नवरात्रों में कहाँ पर लगता है बात अगर की जाएगी तो आपको पता होगा देशनोक की बात आती है। और देशनोक बीकानेर की बात अगर हम करेंगे, करणी माता का मुख्य मंदिर जो है दोस्तों वहां पर बना हुआ है। तो महावीर जी का मेला कार्तिक पूर्णिमा को कहाँ पर? करौली में। केला देवी करौली में, चैत्र शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को। गणगौर चैत्र शुक्ल तृतीया जयपुर। करणी माता का मेला मैंने आपको बताया नवरात्रों में लगता है, देशनोक बीकानेर में। यहाँ तक बिल्कुल क्लियर हुआ होगा आपको। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं और अन्य जो महत्वपूर्ण मेले आते हैं उनके बारे में। और एक मेला आता है दोस्तों आपकी शीतला माता का मेला। कौन सी है? शीतला माता का मेला। तो दोस्तों बात अगर की जाएगी शीतला माता का मेला जो है ये कब लगता है, इसकी बात अगर की जाएगी तो चैत्र कृष्ण अष्टमी को शीतलाष्टमी आती है, आपको पता ही होगा। चैत्र कृष्ण अष्टमी की बात अगर हम करेंगे और शील की डूंगरी चाकसू की बात आती है। चाकसू जो कहाँ पर पड़ता है? जयपुर डिस्ट्रिक्ट की बात अगर हम करेंगे, चाकसू जयपुर में दोस्तों शीतला माता का मेला लगता है। और शीतलाष्टमी को ही आपको पता होगा, इस चैत्र कृष्ण अष्टमी को ही दोस्तों शीतलाष्टमी जो है ये दोस्तों कहा जाता है। क्या कहते हैं? शीतलाष्टमी इसको कहा जाता है। बासी भोजन का भोग इन्हें लगाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों आपके बाण गंगा का मेला। ये पूछा भी जा चुका है भैया, बाण गंगा का मेला कहाँ लगता है? तो बाण गंगा की अगर बात की जाएगी या फिर हम यूं कह सकते हैं यहाँ पर बाण गंगा बैराट भगवान बुद्ध के अवशेष अपने को यहाँ से मिले थे, बिल्कुल आपको पता ही होगा। बाण गंगा का मेला जो है ये दोस्तों आपके वैशाख माह की पूर्णिमा को, वैशाख पूर्णिमा को लगता है। और वैशाख पूर्णिमा की अगर बात की जाएगी, वैशाख पूर्णिमा को ये मेला कहाँ लगता है? विराट नगर की बात अगर हम करते हैं, और विराट नगर कहाँ पर आता है? जयपुर की बात आती है। कहाँ की बात है? जयपुर की अगर हम चर्चा करें तो जयपुर विराट नगर में दोस्तों बाणगंगा का मेला जो है ये लगता है, ध्यान में अवश्य रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे मित्रों और इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण मेले जो आते हैं उनके बारे में। सीताबाड़ी का मेला कौन सा है? सीताबाड़ी का मेला। और सीताबाड़ी के मेले की अगर बात की जाएगी मेरे प्यारे मित्रों तो सीताबाड़ी का मेला जो है ये वैशाख अमावस्या की बात अगर हम करेंगे, वैशाख मास की अमावस्या जो आती है उसकी अगर चर्चा की जाएगी तो सीताबाड़ी का मेला लगता है। और ये शाहबाद 12 की अगर हम चर्चा करते हैं, शाहबाद 12 में दोस्तों आपके सीताबाड़ी का मेला लगता है। ये भी काफी महत्वपूर्ण मेला है। बाणगंगा का मेला वैशाख पूर्णिमा को विराटनगर में, जबकि सीताबाड़ी का मेला मैंने आपको बताया वैशाख अमावस्या को लगता है। और ये दोस्तों आपके शाहबाद की बात हमने की है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों, बात अगर की जाएगी और इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण मेले जो आते हैं उनकी चर्चा भी मैं आज आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। जैसे अगर बात की जाएगी मेरे प्यारे मित्रों, एक आता है दोस्तों आपके तीज का मेला। किसका? तीज। तीज त्योहारा बावड़ी ले डूबी गणगौर, ये पंक्ति तो आपने अवश्य ही सुनी होगी। और श्रावण शुक्ल तृतीया की अगर बात की जाएगी, श्रावण मास की शुक्ल पक्ष की तृतीया की अगर हम चर्चा करते हैं, श्रावण शुक्ल तृतीया को मेरे प्यारे दोस्तों जयपुर की बात आती है। जयपुर में ये आपके तीज का मेला जो है दोस्तों लगता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं कल्याण जी का मेला। डिगी कल्याण का नाम आपने अवश्य सुना होगा। जयपुर से तो बहुत बड़ी तीर्थ यात्रा जो है दोस्तों निकलती है, अगर आपने कभी देखा होगा, मतलब बहुत तीर्थ यात्री जो है दोस्तों यहाँ से निकलते हैं, बहुत भयंकर भीड़ रहती है कल्याण जी का मेला। और कल्याण जी की अगर बात की जाएगी, कल्याण जी का मेला जो है ये मेरे प्यारे मित्रों आपके श्रावण शुक्ल एकादशी की बात अगर हम करेंगे, श्रावण मास में ही लगता है ये, शुक्ल एकादशी की अगर बात की जाएगी तो ये मेला लगता है। और कहाँ लगता है? डीगी की बात अगर हम करेंगे, डीगी कल्याण जी नाम इनका पड़ गया डीगी से ही, और डीगी आपका पड़ता है टोंक में। कहाँ पर पड़ता है? टोंक में। काफ़ी तीर्थ यात्री जो हैं ये धार्मिक यात्री जो हैं दोस्तों इस मेले में पार्टिसिपेट करते हैं, इस मेले में भाग लेते हैं। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों आपकी कजली तीज का मेला। कजली तीज कहाँ की प्रसिद्ध है? तो बिल्कुल आपका आंसर आ सकता है कजली तीज आपके बूंदी की प्रसिद्ध है। और भाद्रपद की बात अगर हम करेंगे, भाद्रपद कृष्ण तृतीया की अगर बात की जाएगी तो मेरे प्यारे मित्रों भाद्रपद कृष्ण तृतीया को बूंदी में आपके ये मेला जो है कजली तीज का मेला लगता है। तो एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं, शीतला माता का मेला चैत्र कृष्ण अष्टमी या फिर इसी को शीतलाष्टमी कहा जाता है, चाकसू जयपुर में लगता है। बाणगंगा का मेला वैशाख पूर्णिमा को आपके विराटनगर में, सीताबाड़ी का मेला वैशाख अमावस्या को शाहबाद 12, तीज का मेला श्रावण शुक्ल तृतीया को दोस्तों जयपुर में। इसी प्रकार कल्याण जी का मेला जो है ये श्रावण शुक्ल एकादशी को लगता है। डिगी टोंक की बात अगर की जाएगी। और कजली तीज का मेला मैंने आपको बताया भाद्रपद कृष्ण तृतीया को लगता है। कहाँ पर लगता है? बूंदी में लगता है। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ, आज शाम को Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरी फ्री क्लास रहेगी 8 बजे। राजस्थान हिस्ट्री में जालोर का इतिहास मैं आज आपको पढ़ाऊंगा। राजस्थान कंप्लीट हिस्ट्री एक बार फिर से आपके सामने रिवाइज होने वाली है। यहीं पर फ्री क्लासेज अवेलेबल आपको रहेंगी और Unacademy लर्निंग ऐप आप डाउनलोड कीजिएगा। अवश्य मिलेंगे आज शाम को 8 बजे लाइव आपके साथ में। और Unacademy सब्सक्रिप्शन के लिए मेरा कोड प्रवीण11 आपको पता ही है। अगर कोई भी सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हो तो बिल्कुल PRAVWN Praveen 11 आप लोग अप्लाई कर सकते हो। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों रामदेव जी का मेला। रामदेव जी का मेला और रामदेव जी के मेले की अगर बात की जाएगी तो मेरे प्यारे दोस्तों आपके भाद्रपद मास में आएगा। बिल्कुल भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से अगर हम चर्चा करते हैं, भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी की बात अगर की जाएगी तो ये मेला जो है शुक्ल द्वितीया से एकादशी भाद्रपद के महीने में लगता है, रामदेव जी का मेला। और जैसलमेर की बात आती है, जैसलमेर में ये मेला लगता है। आपको पता ही होगा रामदेवरा पोखरण के पास में रूणेचा राजधानी, पीरों के पीर, इनका मेला, सांप्रदायिक सौहार्द के लोक देवता। भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी कहाँ की बात हमने की है? जैसलमेर में ये मेला आपका लगता है। बिल्कुल ये इसके बारे में तो आपको पता ही होगा, बहुत बार लेकिन पूछा भी जाता है इसके बारे में। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं राजा भरतरी, सुना होगा आपने। और भरतरी की अगर बात की जाएगी मेरे प्यारे दोस्तों, भरतरी का मेला, और भरतरी का मेला जो है ये मेरे प्यारे दोस्तों आपके लगता है भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को। भाद्रपद की ही शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को भरतरी का मेला। और कहाँ लगता है? सरिस्का की अगर बात की जाएगी, और सरिस्का आपको पता ही होगा अलवर डिस्ट्रिक्ट की बात आती है। अलवर में ही दोस्तों ये सरिस्का जो आपका पड़ता है, भरतरी का मेला यहाँ पर लगता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं मेरे प्यारे मित्रों और इम्पोर्टेंट मेले जो आते हैं उनके बारे में। बात करते हैं गोगा जी के मेले के बारे में। गोगा जी का मेला और गोगा नवमी आपको पता ही होगा। गोगा नवमी जो है ये कब आती है? भाद्रपद कृष्ण नवमी की बात करें अगर, भाद्रपद कृष्ण नवमी, और इसी को गोगा नवमी भी कहते हैं, गोगा नवमी।
भी इसी को कहा जाता है। और भाद्रपद कृष्ण नवमी को गोगा मेडी की बात अगर की जाएगी, गोगा मेडी हनुमानगढ़ की बात अगर हम करेंगे, हनुमानगढ़ में ये मेला लगता है। वैसे तो गांव-गांव में मेले लगते हैं छोटे छोटे, हर जगह ही जहाँ पर गोगा जी का थान या स्थान होता है वहाँ पर गांव-गांव गोगो, गांव-गांव खेजड़ी, गांव-गांव गोगो, आपको पता ही होगा। गोगा जी का थान या स्थान जो है खेजड़ी के वृक्ष के नीचे बनाया जाता है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों आपके तेजाजी के मेले के बारे में। तेजाजी का मेला, और तेजाजी का मेला जो है ये दोस्तों तेजा दशमी जब आएगी, अर्थात भाद्रपद शुक्ल दशमी को आती है। भाद्रपद शुक्ल दशमी की अगर बात की जाएगी मेरे प्यारे मित्रों, तो भाद्रपद शुक्ल दशमी अर्थात तेजा दशमी के दिन परबतसर की बात अगर की जाएगी, परबतसर जो नागौर में आता है, परबतसर नागौर में मेरे प्यारे मित्रों ये मेला जो है आपका लगता है। इसको आप लोग अवश्य ध्यान में रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं, यहाँ तक बिल्कुल आपको क्लियर हुआ होगा। रामदेव जी का मेला भाद्रपद शुक्ल द्वितीया से एकादशी, जैसलमेर की बात हमने की। भरतरी का मेला भाद्रपद शुक्ल सप्तमी और अष्टमी को सरिस्का अलवर में। गोगा जी का मेला भाद्रपद कृष्ण नवमी अर्थात इसी को गोगा नवमी कहते हैं, गोगा मेडी हनुमानगढ़ में। और तेजाजी का मेला भाद्रपद शुक्ल दशमी अर्थात इसी को दोस्तों आपके तेजा दशमी जो है दोस्तों कहा जाता है। भाद्रपद शुक्ल दशमी को ही क्या कहते हैं, तेजा दशमी कहा जाता है। परबतसर नागौर की बात आती है। आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, आपके और अन्य महत्वपूर्ण मेले जो आते हैं उनके बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। और एक मेला और आता आपके गणेश जी का मेला, गणेश जी का मेला। और गणेश जी का मेला जो है ये मेरे प्यारे दोस्तों आपके भाद्रपद में ही लगता है। भाद्रपद में शुक्ल पक्ष की बात आती है, शुक्ल चतुर्थी, गणेश चतुर्थी कहा जाता है इसको बिल्कुल। भाद्रपद शुक्ल चतुर्थी की अगर बात की जाएगी तो दोस्तों सवाई माधोपुर में ये मेला लगता है आपका। कहाँ पर? सवाई माधोपुर की अगर बात की जाएगी तो सवाई माधोपुर इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों आपके चार भुजा का मेला। कौन सा है? चार भुजा का मेला। और ये चार भुजा का मेला जो है ये दोस्तों इसकी बात अगर की जाएगी तो ये दोस्तों आपके भाद्रपद में लगता है। और कहाँ पर लगता है? उदयपुर की ही बात आती है, उदयपुर में चार भुजा जी का मेला लगता है। आगे जो और अन्य महत्वपूर्ण मेले आते हैं उनके बारे में मैं आपको बता देता हूँ। और ये बात अगर की जाएगी दोस्तों पुष्कर मेले की बात अगर हम करते हैं, पुष्कर जी का जो मेला आता है, पुष्कर का मेला, और ये दोस्तों लगता है कार्तिक पूर्णिमा को। कब लगता है? कार्तिक पूर्णिमा की अगर बात की जाएगी तो कार्तिक पूर्णिमा को लगता है। और कहाँ पर लगेगा? पुष्कर। पुष्कर पड़ता है अजमेर में, बिल्कुल, तो अजमेर में पुष्कर में ही लगेगा। कब लगेगा? कार्तिक पूर्णिमा को मेरे प्यारे दोस्तों आपके पुष्कर का मेला। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात अगर की जाएगी आपके कपिल मुनि का मेला, और कपिल मुनि के मेले की अगर चर्चा की जाएगी तो कार्तिक पूर्णिमा को ही कपिल मुनि का मेला जो है ये दोस्तों लगता है। और कहाँ पर लगता है कपिल मुनि का स्थान? आपके बीकानेर, बिल्कुल बीकानेर डिस्ट्रिक्ट की बात आती है। आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं दोस्तों आपके यहाँ पर इसी प्रकार एक मेला या गलियाकोट का उर्स हम कह सकते हैं, गलियाकोट का उर्स। और ये गलियाकोट का उर्स जो है ये मुहर्रम से 27वें दिन जो है ये दोस्तों लगता है। और कहाँ पर? डूंगरपुर की बात आती है। ये भी काफ़ी इम्पोर्टेंट है, बहुत बार दोस्तों आपसे पूछा जाता है इसके बारे में भी। तो ये दोस्तों हमने चर्चा यहाँ पर की है राजस्थान के जो महत्वपूर्ण मेले आते हैं उनके बारे में। इसी क्रम में दोस्तों हम आगे अगली कड़ी में आपके यहाँ पर जो प्रमुख आदिवासियों के मेले आते हैं तथा साथ में दोस्तों हमारे यहाँ पर राजस्थान के जो प्रमुख त्यौहार आते हैं उनकी बात अगर की जाएगी तो उनके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। दोस्तों एक और इम्पोर्टेंट जरूरी बात, महत्वपूर्ण बात वो क्या है दोस्तों, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आप लोग अवश्य ज्वाइन कीजिएगा इसको। ओके, ध्यान में रखिएगा, प्रवीण 11 और प्रवीण सर ये इसकी आईडी है, आप लोग अवश्य ज्वाइन कर सकते हैं। साथ में हमारे दो चैनल है, wifistudy Live Test और wifistudy Defence Exam, आप लोग इनको भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। और किसी भी Unacademy प्लेटफॉर्म पर दोस्तों कोई भी कोर्स अगर आप लोगों को ज्वाइन करना है तो Unacademy लर्निंग ऐप पर मेरा रेफरल कोड जो है PRAVEEN Praveen 11, ये रेफरल कोड आप लोग अप्लाई कर सकते हो बिना किसी स्पेस के कैपिटल लेटर में। अभी टेट कैटेगरी में दोस्तों Unacademy पर रीट की क्लास जो है उसमें मेरा कोर्स जो है दोस्तों चल रहा है। SST level second की अगर बात की जाएगी तथा RPSC category की अगर बात की जाए मेरे प्यारे मित्रों, तो RPSC category में भी जो पुलिस और पटवार का कोर्स है ये मेरा राजस्थान कल्चर का कोर्स आपके लिए जल्दी ही आने वाला है, एक दो दिन में ही। तो ये भी आप लोग अवश्य ज्वाइन कर सकते हो। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया कल्चर, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो बेहतरीन तरीके से पढ़ने का मौका है। साथ में आज शाम को 8 बजे Unacademy लर्निंग ऐप पर फ्री सेशन रहने वाला है मेरा, आरपीएससी कैटेगरी में रहेगा। कौन सी कैटेगरी में? Unacademy पे आरपीएससी कैटेगरी में मेरा फ्री कोर्स जो है ये 8 बजे रहेगा। इसीलिए आप लोग मेरे को फॉलो अवश्य कर लीजिएगा और आगे आने वाले क्लासेस का आप लोग आनंद उठाइएगा। मेरा रेफरल कोड आप लोगों को पता ही होगा, प्रवीण 11। किसी भी कैटेगरी में अगर कोई कोर्स ज्वाइन आप लोग करना चाहते हो तो बिल्कुल कोर्स ज्वाइन कर सकते हो। तो ये था दोस्तों आज का इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण सेशन। उम्मीद करूंगा दोस्तों आज का जो सेशन था ये आप लोगों को बहुत अच्छा लगा होगा। लाइक जरूर कर दीजिएगा मेरे प्यारे मित्रों, इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और अभी लॉकडाउन की स्थिति में हालांकि थोड़ी बहुत छूट दी गई, आपको पता है क्या कितनी छूट दी गई है, 3 जोन आपके बनाए गए हैं, उसी के अकॉर्डिंग छूट जो है ये अपने को प्राप्त हुई है। लेकिन मैं तो यही कहना चाहूँगा आप लोग अपने घर में रहिएगा, बिल्कुल सेफ रहिएगा, आप अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा और अच्छे ढंग से आप लोग तैयारी जो है उसको निरंतर कीजिएगा। बाकी की बात हम अगले सेशन में करेंगे, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you so much.